irregular period एक ऐसी problem है जो कि लगभग हर चार में से एक महिला को होती है। तो ऐसे में ये समझना कि irregular period किसे कहते हैं, कितने दिन पीरियड चलना चाहिए और कब ये खतरे का संकेत होता है, ये जानकारी काफ़ी ज़रूरी है। क्योंकि मेडिकल टर्म में अगर किसी महिला का पीरियड साइकिल 21 दिन से लेकर 35 दिन तक का होता है तो उसे रेगुलर पीरियड बोलते हैं। अब अगर इससे पहले पीरियड आ जाए या फिर 35 दिन के बाद पीरियड आए तो उसे irregular periods बोलते हैं। या फिर अगर किसी महिला को फ्लो बहुत कम हो रहा है या बहुत ज़्यादा फ्लो हो रहा है तो ये भी मेंसेस की ही problem होती है। या फिर आपके पीरियड खत्म हो गए, उसके बाद भी बीच में एक दो दिन स्पॉटिंग हो जाए तो ऐसी कई परेशानियां होती हैं। इसलिए आज की इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे और आपको इन प्रॉब्लम्स के मेडिकल नाम भी बताएंगे ताकि आप इंटरनेट पर इसकी पूरी जानकारी ले सकें और आपको इसका इलाज भी बताएंगे। तो आप इस video को एंड तक जरूर देखें और अगर आपको हमारी video पसंद आती है तो video को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम शुरू करते हैं हमारी आज की इस video को और बात करते हैं irregular periods की। तो irregular periods में अलग-अलग कंडीशन होती हैं। सबसे पहली कंडीशन होती है फ्रिक्वेंट पीरियड। इसमें आपके पीरियड 21 दिन से पहले ही आ जाते हैं, जिसको कि पोलीमेनोरिया भी बोलते हैं। दूसरी कंडीशन होती है इनफ्रिक्वेंट पीरियड। इसमें आपके periods 35 दिन के बाद आते हैं और इसको ओलिगोमेनोरिया भी बोलते हैं। तीसरी problem होती है periods का फ्लो कम हो जाना, जिसको कि स्कैंटी मेंसेस या फिर हाइपोमेनोरिया भी बोलते हैं। इसमें भी आपके पीरियड बहुत कम समय के लिए आते हैं, जैसे कि अगर किसी महिला के पीरियड सिर्फ एक या दो दिन हो रहे हैं या फिर उनका फ्लो बहुत कम होता है। इसका सबसे common सा कारण होता है यूट्रस की लाइनिंग सही न बनना और इसके लिए कोई भी दवाई नहीं होती है। तो ज़्यादातर डॉक्टर आपको आयुर्वेदिक टॉनिक देते हैं और आपके टेस्ट करके ये देखते हैं कि ये problem क्यों आ रही है, या फिर आपकी कई डिलीवरी हो चुकी है, मिसकैरेज या एबॉर्शन हुए हैं तो भी आपका फ्लो कम हो जाता है। और डॉक्टर कई बार हिस्टेरोस्कोपी करके देखते हैं तो कई बार उन्हें रेसे दिखाई देते हैं जिनको कि काट दिया जाता है, तो इसके बाद भी पीरियड का फ्लो ठीक हो जाता है। चौथी कंडीशन होती है हाइपरमेनोरिया। इसमें पीरियड 8 से 10 दिन तक चल सकते हैं या आपको 3 से 4 पैड बदलने पड़ते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा फ्लो होता है। और अब जो कंडीशन मैं आपको बता रही हूँ ये थोड़ी खतरनाक होती है, जो कि है प्राइमरी अमेनोरिया, यानी कि महिला की उम्र 15, 16, 18, 22 साल तक की हो जाती है पर उन्हें पीरियड नहीं आते। इसके पीछे कई कारण होते हैं, जैसे कि महिला के अंदर यूट्रस नहीं होता या टेक्निकली वो अंदर से तो मेल है पर बाहर से फीमेल है। और दूसरा होता है सेकेंडरी अमनोरिया। इसमें महिला के पीरियड 60 से लेकर 90 दिन तक लेट हो सकते हैं। तो ये तो बात हुई irregular period के कैसे कैसे केसेस हो सकते हैं।
अब बात करते हैं कि इसके कारण क्या है। तो सबसे पहले इसके कुछ common कारण को जानते हैं। देखिए, पीरियड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन होता है एस्ट्रोजन, और अगर इसका बैलेंस बिगड़ेगा तो आपके periods भी बिगड़ेंगे। तो अगर आप कोई भी ऐसा काम करेंगी जिससे कि एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाए, जैसे कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रही हैं, कोई हैवी एक्सरसाइज कर रही हैं, हैवी डाइट ले रही हैं जिसकी वजह से आपका वेट बढ़ रहा है, या कोई वायरल इन्फेक्शन लग गया है, या कोई बच्ची है उसके एग्जाम्स है और उसका स्ट्रेस है, तो इन सब केसेस में एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाता है और आपके periods इरेगुलर हो सकते हैं, फ्लो घट या बढ़ सकता है। इसके अलावा यूट्रस रिलेटेड problem हो सकती है, जैसे कि पीआईडी, जिसको कि पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज भी बोलते हैं, वो हो गई है तो आपके periods इरेगुलर भी होंगे और आपको पेन भी ज़्यादा होगा। या फिर आपको यूट्राइन फाइब्रॉइड है, जिसको कि रसौली भी कहते हैं, तो इसकी वजह से एंडोमेट्रियम की लाइनिंग मोटी हो जाती है और आपको periods हैवी आ जाते हैं। या फिर एंडोमेट्रियोसिस है, इसमें महिला की एंडोमेट्रियम की लाइनिंग यूट्रस के बाहर तक आ जाती है, तो इसमें आपको पेन भी काफ़ी ज़्यादा होता है और आपके periods भी इरेगुलर होते हैं और पेन पीरियड शुरू होते ही शुरू होगा और अब पीरियड खत्म होने के बाद भी एक से दो दिन तक आगे रहेगा। या फिर पीसीओडी, जो कि लगभग हर चार में से एक महिला को रहती है, थायराइड की problem है, प्रोलैक्टिन हार्मोन की problem है, आपको pregnancy हुई और वो अबॉर्ट हो रही है, या ओवरी में ब्लॉकेज थी जिसके लिए आपने कोई सर्जरी करवाई, कोई सिस्ट है या ब्रेस्ट फीड करवा रही है, तो ये कुछ problem होती है जिसकी वजह से irregular period हो जाते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी भी problem होती हैं जो कि खतरे का संकेत होती है, जैसे कि ओवरी में कैंसर है या फिर ओवेरियन फेलियर हो रहा है। ज़्यादातर तो ये 45 साल की उम्र के बाद होता है, पर अगर जल्दी हो रहा है तो आपको periods इरेगुलर होंगे ही। अब बात करते हैं इसके treatment की, तो इसमें तीन तरह के treatment होते हैं। अगर आपको हार्मोनल इश्यूज हैं तो आपको मेडिकल treatment दिया जाता है या फिर इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको एंडोमेट्रियोसिस है तो आपको इंजेक्शंस दिए जाते हैं। अगर आपको इन्फेक्शन है तो आपको एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं और आराम करने को कहा जाता है। और अगर कोई सीवियर problem है तो आपको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए अगर आपको कोई भी problem हो तो एक बार डॉक्टर से मिलकर अपनी जांच जरूर करवा लें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की ये video आप सभी को पसंद आई होगी। तो आप हमारी इस video को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर लें। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले video में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।